इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं MIUI के एक प्रॉब्लम के बारे में, जो कि है बैकग्राउंड ऐप्स का ऑटोमेटिकली बंद हो जाना। इसकी वजह से आपको कई सारी सुविधाएं ठीक से नहीं मिल पाती है ऐप्स की और आपको प्रॉब्लम्स होता है, ठीक से आप यूज़ नहीं कर पाते, आप सारे फायदे नहीं उठा पाते हैं। वैसे तो ये ऑफिशियली MIUI का रोम का प्रॉब्लम है, तो आप इस तरह से ठीक तो नहीं कर सकते। आपका लेटेस्ट वर्जन में भी ये प्रॉब्लम है, जैसे कि मैं लेटेस्ट वर्जन यूज़ कर रहा हूँ, पर इसमें भी गूगल ऐप, यूसी ब्राउज़र, इस तरह के ऐप्स ठीक से बैकग्राउंड में काम नहीं करते। तो ये रोम का भी प्रॉब्लम है जो कि सॉल्व नहीं हो सकता। आपको उसके लिए आगे के अपडेट्स का वेट करना पड़ेगा। जब रोम का अपडेट आएगा तो अपने फ़ोन को अपडेट कीजिए, शायद उससे प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए। पर कुछ ऐसे सेटिंग्स भी है जिसकी वजह से आपके ये ऐप्स का प्रॉब्लम हो सकता है, तो मैं उन सेटिंग्स के बारे में बताने वाला हूँ। आप उन सेटिंग्स को चेंज करके देखिए, शायद ठीक हो जाए। अगर नहीं होता है तो आपको रोम की अपडेट का इंतज़ार करना पड़ेगा। अगर हो जाता है तो अच्छी बात है। तो चलिए देखते हैं कुछ सेटिंग्स जिनको आपको चेंज करके ट्राई कर लेना चाहिए। इसके लिए सबसे पहले तो सिक्योरिटी ऐप पे जाइए। अब यहाँ पे आप परमिशंस का ऑप्शन देख सकते हैं राइट राइट बॉटम कॉर्नर पे, वहाँ पे क्लिक कीजिए। अब यहाँ पे पहला ऑप्शन जो है auto start, वहाँ पे जाइए। अब यहाँ से आप उन ऐप, उस ऐप को चुन लीजिए जो आपको प्रॉब्लम दे रहा है। तो मैं यहाँ पे गूगल ऐप का दिखा रहा हूँ। तो पहले इस तरह से बंद रहता है, तो आप उसे ऑन कर लीजिए यहाँ पे क्लिक करके। तो इस तरह से ऑन कर लीजिए auto start. उसके बाद बैक आइए। अब यहाँ पे जो सेकंड ऑप्शन है परमिशंस, वहाँ पे क्लिक कीजिए। अब यहाँ पे भी उस ऐप को ढूंढिए जिससे आपको परेशानी हो रहा है। तो ये रहा गूगल ऐप, मैं गूगल ऐप का कर रहा हूँ। आपको जो ऐप से जिस ऐप से परेशानी हो रहा है उसी को करिए। यहाँ पे गूगल ऐप पे टैप कीजिए, आपको जिस ऐप पे करना है वहाँ पे कीजिए। इसके बाद स्क्रॉल करके ढूंढिए, यहाँ पे एक ऑप्शन है स्टार्ट इन बैकग्राउंड, तो ये ऑप्शन ढूंढिए आपने जो भी ऐप सेलेक्ट किया है उसका, और यहाँ पे क्लिक कीजिए। ये बाय डिफ़ॉल्ट हो सकता है बंद हो, तो बंद होगा तो इस तरह से दिखाई देगा, यहाँ पे रेड क्रॉस मार्क होगा। तो आप यहाँ पे क्लिक करके एक्सेप्ट जो है वहाँ पे क्लिक कर सकते हैं, तो इस तरह से हो जाएगा। अगर पहले से ही ग्रीन कलर है तो ठीक है, आपको कुछ करने की ज़रूरत ज़रूरत नहीं है। पर अगर रेड क्रॉस मार्क होगा तो उस तरह से एक्सेप्ट करके आप उसे ऑन कर सकते हैं। उसके बाद बैक आ जाइए सिक्योरिटी ऐप पे। अब यहाँ पे जो बैटरी का आइकॉन दिख रहा है इस तरह पे लेफ्ट लेफ्ट बॉटम पे, वहाँ पे क्लिक कीजिए। अब यहाँ पे लास्ट ऑप्शन जो है ऐप battery saver, यहाँ पे क्लिक कीजिए। अब यहाँ पे भी आपको उसी ऐप को ढूंढना है जिस ऐप से आपको परेशानी हो रहा है। मैंने ऑलरेडी चेंज किया हुआ था इसलिए गूगल ऐप आपको देख रहे हैं टॉप पे दिख रहा है, तो आपको लेकिन यहाँ पे नहीं मिलेगा, आपको यहाँ पे लिस्ट पे मिलेगा। आप ऐप को ढूंढ लीजिएगा, उसके बाद जब मिल जाएगा तो उस ऐप पे क्लिक कीजिएगा। आपको बस यहाँ पे नो रिस्ट्रिक्शंस पे क्लिक करना है, जो कि फर्स्ट ऑप्शन है। तो नो रिस्ट्रिक्शंस पे क्लिक करने के बाद आप आ, अपना प्रोसेस कंप्लीट कर चुके हैं। अगर आपका प्रॉब्लम अभी सॉल्व हो जाता है तो अच्छी बात है, नहीं तो आपको अगले रोम की अपडेट का वेट करना पड़ेगा।